नमस्कार साथियों, science and technology classes के लाइव क्लासेस पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम राजस्थान अजमेर बोर्ड class eight subject science के चैप्टर फर्स्ट फसल उत्पादन एवं प्रबंध के परीक्षा उपयोगी अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। देखते हैं क्वेश्चन नंबर, खाद क्या होता है? खाद क्या होता है, ये किन से प्राप्त होता है? दोस्तों, खाद खाद एक कार्बनिक यानी जैविक पदार्थ होता है। यह पौधों या जंतुओं के अपशिष्ट से प्राप्त होता है, अर्थात इसका निर्माण खेतों में किया जाता है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, धान को शीत ऋतु में क्यों नहीं उगाया जा सकता? धान को शीत ऋतु में क्यों नहीं उगाया जा सकता? देखते हैं उत्तर, धान को बहुत अधिक पानी की आवश्यकता होती है। धान को बहुत अधिक पानी की आवश्यकता होती है, अतः इसे शीत ऋतु में नहीं उगाया जा सकता, अर्थात इसे वर्षा ऋतु में उगाया जाता है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, अनाज रखे हुए लोहे के ड्रम में नीम की सूखी हुई पत्तियां क्यों रखी जाती है? अनाज रखे हुए लोहे के ड्रम में नीम की सूखी पत्तियां क्यों रखी जाती है? उत्तर, अनाज रखे हुए लोहे के ड्रम में नीम की सूखी पत्तियां अनाज को कीड़ों से सुरक्षित रखने के लिए रखी जाती है, ताकि उनमें कीड़े ना लगे और अनाज खराब ना हो सके। क्वेश्चन नंबर चार, कुछ पौधे अन्य पौधों की तुलना में ज्यादा अच्छी तरह से क्यों उगते हैं? देखते हैं उत्तर, जिन पौधों को पानी, खनिज पदार्थ, खाद तथा उर्वरक पर्याप्त मात्रा में मिलते हैं, वे उन पौधों की अपेक्षा जिन्हें ये पदार्थ उचित मात्रा में नहीं मिलते हों, ज्यादा अच्छी तरह से उगते हैं। दोस्तों, एक पौधा तो वो है जिसे अच्छा पानी मिल रहा है, अच्छे खनिज पदार्थ मिल रहे हैं, अच्छा खाद और उर्वरक मिल रहा है, और एक पौधा वो है जिसे ये सब नहीं मिल रहा है। तो हम सभी जानते हैं कि जिस पौधे को पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व, पानी और खनिज, खाद आदि मिलेंगे, वो पौधा अधिक वो पौधा जल्दी उगेगा और अच्छी बढ़ोतरी कर पाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच, सिंचाई के प्रमुख स्रोतों के नाम बताइए। दोस्तों, सिंचाई के प्रमुख स्रोत होते हैं जैसे कुआं, तालाब, झील, नदियां, बांध, जलकूप, नहरें आदि आदि सिंचाई के जल स्रोत होते हैं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, बीजों को पानी में डालकर रखने पर कुछ समय पश्चात बीज पानी के ऊपर क्यों तैरने लगते हैं? उत्तर, कुछ बीज क्षतिग्रस्त होते हैं जिसमें जिससे वे खोखले हो जाते हैं। कुछ बीज क्षतिग्रस्त होते हैं जिससे वे खोखले हो जाते हैं, इस कारण वे हल्के होते हैं और पानी में तैरने लगते हैं। जो क्षतिग्रस्त बीज है वो पानी में ऊपर तैरने लगेंगे और जो अच्छे बीज हैं, वजन में भारी हैं, वो नीचे यानी पेंदे पर बैठ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सात, ड्रिप तंत्र द्वारा सिंचाई करना किन क्षेत्रों के लिए एक वरदान है और क्यों? उत्तर, इस विधि में जल बिल्कुल भी व्यर्थ नहीं होता है। इस विधि में जल बिल्कुल व्यर्थ नहीं होता है, अर्थात पानी की बचत होती है। इसलिए यह जल की कमी वाले क्षेत्रों के लिए एक वरदान है। इसलिए हमें ड्रिप तंत्र का उपयोग सिंचाई करने में इसलिए हमें सिंचाई करने में ड्रिप तंत्र का उपयोग करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर आठ, केंचुए किसानों के मित्र हैं। केंचुए किसानों के मित्र हैं क्यों? उत्तर, केंचुए मिट्टी को पलटकर केंचुए मिट्टी को उलट पलट कर पोला कर देते हैं तथा हुमस यानी नमी बनाते हैं, इसलिए केंचुए किसान मित्र अर्थात किसानों के मित्र कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, कंबाइन मशीन किन किन मशीनों का संयुक्त रूप है? कंबाइन मशीन किन किन मशीनों से मिलकर बनी होती है? दोस्तों, कंबाइन मशीन हार्वेस्टर और थ्रेसर, इन दोनों का इन दोनों मशीनों का संयुक्त रूप है। नंबर दस, फाल किसे कहते हैं? उत्तर, हल में लोहे की एक मजबूत तिकोनी पत्ती होती है जिसे फाल कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्न के दो दो उदाहरण लिखिए। पहला है रबी की फसल, दूसरा है खरीफ की फसल। रबी की फसल के उदाहरण है धान, मक्का आदि, जबकि खरीफ की फसल के उदाहरण है चना, गेहूं आदि। क्वेश्चन नंबर बारह, उर्वरक के चार उदाहरण लिखिए। उर्वरक के चार उदाहरण लिखिए। पहला है यूरिया, दूसरा है अमोनियम सल्फेट, तीसरा है सुपर फास्फेट और चौथा है पोटास। क्वेश्चन नंबर तेरह, एन पी के से क्या आशय है? एन पी के से क्या आशय है? उत्तर, एन पी के। एन पी के एक मिश्रित उर्वरक है। एन पी के क्या है? एक मिश्रित उर्वरक है जिसमें एन यानी नाइट्रोजन, पी यानी फास्फोरस, के मीन्स पोटेशियम। एनपीके एक मिश्रित उर्वरक होता है जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम ये तीनों पोषक तत्व उपस्थित होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, मिट्टी को उलटना, पलटना एवं पोला करना फसल उगाने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, आखिर क्यों? देखते हैं इसका उत्तर। ऐसा करने से पोषक पदार्थ ऊपर आ जाते हैं। मिट्टी को उलटने, पलटने और पोला करने से क्या होता है? पोषक पदार्थ, मिट्टी के जो पोषक पदार्थ होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं, जिससे पौधे इन पोषक पदार्थों का उपयोग कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, कटाई ऋतु के साथ आने वाले किन्हीं दो पर्वों यानी त्योहारों के नाम लिखिए। दोस्तों, कटाई ऋतु के साथ अनेक त्योहार आते हैं, जैसे पहला है दीपावली और दूसरा है होली। क्वेश्चन नंबर सोलह, मिट्टी में पोषकों की प्रतिपूर्ति यानी कमी की पूर्ति करने की एक विधि का नाम लिखो। उत्तर, मिट्टी में पोषकों की प्रतिपूर्ति की एक विधि फसल चक्रण है, अर्थात हमें बार-बार फसल को बदल बदल कर बोना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह, होली के त्योहारों पर काटी जाने वाली दो फसलों के नाम लिखिए। दोस्तों, होली के त्योहारों पर गेहूं व चने की फसल काटी जाती है। अगला क्वेश्चन अठारह, सिंचाई में उपयोगी पारंपरिक विधियों के नाम लिखिए। उत्तर, पहला है मोठ, जिसे गिरनी भी कहा जाता है। Number two chain pump, number तीन ढेकली, नंबर चार रहट, जिसे उत्तोलक तंत्र भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, फलीदार यानी लेग्यूमिनस पौधों की जड़ों की ग्रंथियों में पाए जाने वाले बैक्टीरिया का नाम लिखो। दोस्तों, फलीदार पौधों की जड़ों की जो ग्रंथियों में, फलीदार पौधों की जड़ों की ग्रंथियों में जो बैक्टीरिया पाया जाता है वो है राइजोबियम बैक्टीरिया। क्वेश्चन नंबर बीस, बीजों का बड़े पैमाने पर भंडारण कहाँ करते हैं? उत्तर, बीजों का बड़े पैमाने पर भंडारण साइलो में और भंडार गृहों में करते हैं। साइलो मंडियों में उपस्थित होते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, विनोइंग किसे कहते हैं? अर्थात विनोइंग से क्या आशय है? उत्तर, अनाज के दानों को भूसे से अलग करने के लिए फटकने की विधि को। अनाज के दानों को भूसे से अलग करने के लिए फटकने की जो विधि होती है उसे विनोइंग कहा जाता है। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। Please please like, comment, share and subscribe our channel. Thanks for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में लघुत्तरात्मक प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।